हेलो बच्चा लोग, this is Gopal sir and welcome to Edu Boosters. आज हम लोग discuss करेंगे Balanoglossus में जो बॉडी पार्ट हमने discuss कर लिया है, प्रोबोसिस, कॉलर और ट्रंक, तो वहाँ पे हमने discuss कर लिया था इन सारी चीज़ों को। अभी फ़िलहाल में हमको discuss करना है ट्रंक के बारे में। बाकी चीज़ें आप हमारे playlist में जाके देख सकते हैं, वहाँ पे बहुत सारे वीडियो पड़े हुए हैं B.Sc 2nd year के, तो आप उसको देखते रहिए और कंटिन्यू बने रहिए और नोट्स को बनाते रहिए। आज हम यहाँ पे discuss करेंगे part of trunk of Balanoglossus, यानी Balanoglossus में जो ट्रंक है उसके पार्ट के बारे में हम discuss करेंगे। इसके पहले वीडियो में हमने, अ, सब कुछ discuss कर लिया है, वहाँ पे हमने बोला था कि अभी हम नेक्स्ट वीडियो में ट्रंक के बारे में discuss करेंगे। So now we discuss about part of trunk. Trunk differentiated into 3 part. ये जो ट्रंक है यहाँ से लार्जेस्ट पार्ट बोला जाता है और प-, पोस्टेरियर पार्ट होता है Balanoglossus के बॉडी पार्ट का, ये पोस्टेरियर रीजन होता है ट्रंक, जो सबसे लार्जेस्ट पार्ट बोला जाता है। इसमें 3 पार्ट होते हैं, क्या क्या है, एक ब्रांचियो जेनाइटल रीजन है, दूसरा हिपैटिक रीजन है और तीसरा Post Hepatic region. आप ये वाला पोर्शन यहाँ से देख लीजिए, ये है ब्रांचियल रीजन, ये ब्रांचियल रीजन है और इसी को ब्रांचियो जेनाइटल रीजन भी बोला जाता है। Then आता है यहाँ पे ये हिपैटिक सिका वाला पोर्शन, जहाँ पे हिपैटिक सिका है इसी में आपको मिल जाएगा, यानी हिपैटिक रीजन में ही हिपैटिक सिका है। Then इसके बाद आती है लास्ट वाली पार्ट, यानी Post Hepatic region. 3 पार्ट हमने बोला था ट्रंक 3 पार्ट में डिवाइड है, क्या क्या, एक ब्रांचियोजेनाइटल रीजन, दूसरा हिपैटिक रीजन ये वाला पोर्शन, और then आता है Post Hepatic region. जरा देख लिया जाए यहाँ पे नोट्स को। The anterior part of trunk, यहाँ से एंटेरियर ट्रंक की यही पार्ट एंटेरियर है, तो anterior part of trunk is called branchiogenital region. Genital का मतलब होता है जहाँ पे इसके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए या फिर रिप्रोडक्शन वाला जो पार्ट जहाँ पे पाया जाएगा वो जेनाइटल से संबंधित होगा। This region है a pair of lateral thin flat and longitudinal flaps. बच्चे बहुत सारे यहाँ पे क्वेश्चन भी किए थे, सर फ्लैप क्या होता है? फ्लैप का मतलब जैसे हम टाई लगाते हैं तो लटका हुआ रहता है, वैसे ही हैंगिंग पोर्शन में यहाँ पे देखोगे तो इसके गिल्स पाए जाते हैं और ये जेनाइटल विंग्स पाए जाते हैं। तो ये वाली पोर्शन को बोलते हैं क्या, लॉन्गिट्यूडनल फ्लैप, या आप ये लॉन्गिट्यूडनल फ्लैप ऐसे भी कर सकते हैं, इस ढंग से दिखलाई देता है। तो ये हो गया। फिर का कंटेनिंग द गोनाड्स, और यहाँ पे क्या किए रहते हैं, अ, फ्लैप्स के बाद है the genital wings containing the gonads. ये जो जेनाइटल विंग्स है इसके पास क्या है, कन-, कंटेन किया हुआ है गोनाड्स। ये देख रहे हैं आपने, आपने देखा होगा कि ये जो सिका वाली पोर्शन है इसके जस्ट ऊपर यहाँ पे, यहाँ से यहाँ तक की जो पोर्शन है इसमें क्या है, इनके गोनाड्स भी पाए जाते हैं। Gonads are enclosed in the wings, ये विंग्स से जुड़े हुए हैं एंड ओपन आउटसाइड, जो कि ओपन होते हैं आउटसाइड की तरफ।
By a microscopic gonopore. यहाँ पे आप देख रहे हैं गिल्स में जो गोनोपोर पाया जाता है, गिल पोर भी बोलते हैं, ये एकदम छोटा-छोटा होता है जिसको हम नेक्ड आई से नहीं देख सकते, खुले आंखों से नहीं देख सकते, तो उसको देखने के लिए माइक्रोस्कोप की हेल्प लेनी पड़ती है। सो इसको बोला जाता है माइक्रोस्कोपिक गोनोपोर। किस रीजन में है? ये वाली पोर्शन जो ब्रांचियोजेनाइटल रीजन है। इसके हर विंग्स में आप कह सकते हैं सेक्सेस यहाँ पे सेपरेट होते हैं लेकिन आइडेंटिफाई नहीं किया जा सकता। यहाँ पे मेल और फीमेल इसी विंग्स में देखे जाते हैं जिसकी ओपनिंग अंदर से जाके यहाँ गोनोपोर में होती है। गोनोपोर क्या करता है? स्पर्म और ओवा को रिलीज़ करने में हेल्पफुल होता है। आई I mean mean, जो गैमेट्स होते हैं यहीं से रिलीज़ होते हैं गोनोपोर से ही। Then आता है हिपैटिक रीजन। हिपैटिक का मतलब ही होता है लीवर या इंटेस्टाइनल संबंधित जो बातें की जाती हैं हिपैटिक से संबंधित होता है। द मिडल एंड स्मॉलर, ये मिडल वाला पार्ट, ये मिडल वाला इतना छोटा सा part, middle and smaller part of trunk. आपने ये देखा कि मिडल पार्ट, एक पोर्शन यहाँ से यहाँ तक अलग कर दिए, दूसरी पोर्शन यहाँ से, तो ये मिडल पार्ट हो गई, मिडल। और ये क्या है? स्मॉलर है, बहुत लार्जर पार्ट नहीं होती है, छोटी सी पार्ट की बात की जाती है। Part of trunk is called hepatic region, और उसी को क्या बोला जाता है? Hepatic region. ये कैसे होते हैं? इट इज़ ग्रीनिश, ये हरे रंग के दिखलाई देते हैं in colour. And the dorsal, dorsally कैसे होते हैं? डार्सल सरफेस है, ये जो इसका डार्सल सरफेस है, या इधर की तरफ आप देख सकते हैं डार्सल सरफेस जिसका होता है ये डार्सल बोला जाता है। डार्सली सरफेस है, क्या है? न्यूमरस, बहुत सारे irregular intestinal sacculation of hepatic caeca. Hepatic caeca की बहुत सारी सीरीज पाई जा रही है, यानी ये सैक लाइक स्ट्रक्चर छोटे छोटे एक सीरीज में एकत्रित हुए हैं, तो इस वजह से इसको सैकुलेशन बोला जाता है। सैकुलेशन का मतलब कोई ऐसी पार्ट जो बार बार सर्कुलेट की हो, तो यहाँ पे इंटेस्टाइनल पार्ट ऐसी है कि क्या है, सर्कुलेट की हुई है, सिकुड़ी हुई है, या सीरीज में एक दूसरे के ऊपर ऐसे ऐसे व्यवस्थित है डार्सली रीजन पे। तो यहाँ पे हमने देखा कि irregular intestinal sacculation of hepatic caeca, ये पॉइंट याद रखना, sacculation of hepatic caeca, numerous irregular intestinal के ही पार्ट है, सर्कुलेट किए हुए हैं। फिर आता है नेक्स्ट पॉइंट, जो तीसरी पार्ट है किसकी, ट्रंक की, वो है पोस्ट हिपैटिक रीजन, जो यहाँ से ख़त्म होने के बाद यहाँ से यहाँ तक की पूरी पोर्शन जो होती है इसको बोला जाता है पोस्ट हिपैटिक रीजन। इसमें है क्या, द पोस्टेरियर, एकदम लास्ट वाला पार्ट है, एंटेरियर कौन था, ये था, मिडल कौन था, ये था। पोस्टेरियर यानी पोस्ट हिपैटिक रीजन और एंटेरियर यानी ब्रांचियोजेनाइटल रीजन। बात आती है the posterior largest part of trunk is called post hepatic region. आप एक लाइन में भी इन सबको याद कर सकते हैं। Anterior part branchiogenital region, middle part hepatic region और लास्ट वाला जो पार्ट होता है पोस्टेरियर पार्ट, इसको बोला जाता है पार्ट ट्रंक, क्या बोला जाता है, पोस्टेरियर पार्ट जो लॉन्गेस्ट होता है, इसी को बोला गया है क्या, post hepatic region. It is also called as the caudal and abdominal region, इसको बोला जाता है कॉडल या एब्डोमिनल रीजन।
ये वाला पार्ट, टेल वाला, कॉडल यानी टेल। देन आती है बात इट्स पोस्टेरियर एंड टेपर। ये पोस्टेरियर जो एंड होती है ये टेपर होती है, चिपटे टाइप की होती है। सॉरी सॉरी कुछ स्वास्थ्य मेरा डाउन है, इस वजह से क्लास में थोड़ा सा डम पड़ जा रहे हैं, कोई नहीं, आपको नोट्स प्रोवाइड कर दे रहे हैं, आप नोट्स बना लीजिएगा। इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ है नहीं, हमने ये टॉपिक डिस्कस करने के लिए छोटा सा एक वीडियो रख दिया है। Post Hepatic region में हमने क्या बोला, the posterior largest part of the trunk is called, क्या बोला जाता है, हेपेटिक रीजन। हाँ, लॉन्गेस्ट या लार्जेस्ट वही है। It is also called as the caudal. इसको कॉडल रीजन, कॉडल का मतलब होता है पूंछ वाला, जैसे फिश का कॉडल रीजन होता है, टेल वाला पार्ट, एंड पार्ट भी बोला जाता है, और एब्डोमिनल रीजन या फिर इसको एब्डोमिनल रीजन, एब्डोमिनल मतलब ये पेट वाला भाग, आप कहोगे इंटेस्टाइन, हाँ ये सब ऐसे शेप में ही होते हैं कि सिकुड़े रहेंगे तो वहाँ से फैला हुआ दिखलाई देता है। क्या हुआ, एब्डोमिनल रीजन और टर्मिनल एब्डोमिनल रीजन के बाद आ जाते हैं यहाँ इट्स पोस्टेरियर एंड। इसकी जो पोस्टेरियर एंड होती है टेपर्स होती है, चिपटी स्लाइटली हल्की चिपटी होती है, एंड बियर्स, और धारण क्या की होती है, और टर्मिनल एनस। लास्ट एंड पे आपको इसके एनस दिखलाई देते हैं, जहाँ से एक्सक्रीशन किया जाता है या वेस्ट मटेरियल को पास आउट किया जाता है। हमने आज डिस्कस कर लिया Balanoglossus में ट्रंक के जो पार्ट थे। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो हम अपलोड कर देंगे जल्द ही, आप बने रहिएगा हमारे वीडियो पे, जितना शेयर कर सकते हैं शेयर करिए। <clears throat> हमको अच्छा लग रहा है कि सेकेंड ईयर वाले अच्छा रिस्पांस दे रहे हैं। बहुत सारे बच्चे जैसे मधु है, शिखा शुक्ला और सौम्या शुक्ला, दो एक बच्चे कन्हैया है वो थर्ड ईयर का है, यहाँ देखा था, बोला कमेंट किया थर्ड ईयर के वीडियो को अपलोड करने के लिए हमने किया। बहुत से बच्चे हैं जो जुड़े हुए हैं, अच्छा लग रहा है। आप लोग ऐसे ही वीडियो पे बने रहिए और कंटिन्यू इस सीरीज़ को सबके पास भेजिए और प्लेलिस्ट में सारे वीडियो पड़े हैं उसे आप देखते रहिए। ये टॉपिक क्लियर हो गई होगी। हम आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग सारे इंपॉर्टेंट पोर्शन प्लस आपके पूरे टॉपिक को सिलेबस वाइज डिस्कस करेंगे। एक बच्ची है जो बाहर स्टेट से है, आपको ये बता दे बेटा कोई स्टेट हो हम सारे सिलेबस को डिस्कस करेंगे। अगर जूलॉजी के पॉइंट है तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा। सो प्लीज़ दो चार साल का आप पेपर उठा के देख लीजिएगा। शायद डिम्पल चौहान नाम है, बच्ची ने कमेंट किया था। तो आपको बता दे बेटा कि आप किसी स्टेट से रहो, आप सारे सिलेबस को मिला लेना एक बार और पेपर दो चार साल का देखो जो हम पढ़ा रहे हैं वहाँ से आपको क्वेश्चन मिल जाएगा और कंटिन्यू मिलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप हमारे वीडियो को देखिए और बने रहिए, नोट्स को बनाते रहिए। Thank you for watching my video.